दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Aditya online help में। दोस्तों, इस वक्त जो है बहुत बड़ा भर्ती जो है निकल कर सामने आ रहा है इंडिया पोस्ट ग्रामीण डाक सेवक का, जो कि रिक्वायरमेंट निकाला गया 2022 ऑनलाइन फॉर्म इसमें फिलअप किए जाएंगे। तो सबसे पहले हम आपको बतला दें कि ये जो है बिना किसी एग्जाम पैटर्न पर लिया जाएगा, मतलब कि इस पर जो है मार्क बेसिस पर लिया जाएगा। आपका जो है मैट्रिक में कितना मार्क्स है उसी हिसाब से, उसी के आधार पर आपका यहाँ पर चयन लिया जाएगा। इसमें बहुत ज़्यादा पोस्ट है दोस्तों, अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस कुल पोस्ट जो है निकाले गए हैं। स्टेट वाइज जो है इसका अलग अलग भर्ती जो है पोस्ट दिए गए हैं। इसका जो है लास्ट डेट 5 जून 2022 रखा गया है। और इसमें जो है यदि आप जनरल ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपको सौ रुपया पेड करना होगा, और यदि आप एससी एसटी यदि आते होंगे इन सब कैटेगरी से तो आपको यहाँ पर किसी भी तरह के फ़ी पेमेंट करना नहीं पड़ेगा। तो चलिए स्क्रॉल डाउन करते हैं, आपको हम नीचे दिखाते हैं और भी चीज़। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो मिनिमम एज जो रखा गया है अठारह साल रखा गया है, और मैक्सिमम की बात करते हैं तो चालीस साल रखा गया है। यहाँ पर अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस कुल पोस्ट आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर स्टेट वाइज जो है यहाँ पर पोस्ट रखा गया है। उत्तर प्रदेश में जैसा कि आप देख सकते हैं कि दो हज़ार पाँच सौ उन्नीस पोस्ट है, उत्तराखंड में तीन सौ तिरपन पोस्ट है और बिहार में जो है नौ सौ नब्बे पोस्ट रखे गए हैं। इस इसी तरीके से जो है प्रत्येक स्टेट का जो अलग अलग जो है पोस्ट यहाँ पर रखा गया है। तो चलिए किस तरीके से जो है फॉर्म को फिलअप करना है, तो फिलअप करने के बारे में आपको हम बतलाते हैं। एक फॉर्म को हम फिलअप करके आपको हम दिखलाते हैं। तो चलिए फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको स्क्रॉल डाउन नीचे करना होगा। स्क्रॉल डाउन नीचे करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा GDS official website, इसी पर आपको क्लिक here पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके का जो नया इंटरफेस आपके स्क्रीन पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको मेनली देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा रजिस्ट्रेशन स्टेज वन में, स्टेज टू में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा फ़ी पेमेंट, और स्टेज थ्री में आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई। आप यदि आप एस सी एस टी से यदि आप बिलोंग करते हैं तो आपको यहाँ पर फ़ी पेमेंट करने का कोई आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्ट स्टेज थ्री पर आप अप्लाई ऑनलाइन पर आप चले जाएंगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो चलिए हम एक स्टूडेंट का आपको हम रजिस्ट्रेशन सबसे पहले आपको हम करके दिखलाते हैं। कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर कुछ आपको डिटेल्स फिल फिल करना होगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर डालना होगा, ईमेल डालना होगा। इसके बाद एप्लीकेंट का जो नेम होगा, टेंथ सर्टिफिकेट पर जिस तरीके से लिखा होगा वही आपको यहाँ पर स्पेल मिस्टेक नहीं करना है यहाँ पर दोस्तों। इसके बाद आपको फादर या मदर्स नेम जो भी है सर्टिफिकेट वो आपको डालना होगा। यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ जो है चूज करने के बाद आपके सामने में जो यहाँ पर देखने को मिलेगा जेंडर, जेंडर जो भी है आप वहाँ पर आप फिल कर दीजिएगा। मेल है तो मेल फिल कीजिए, फीमेल है तो फीमेल। यहाँ पर आपको कम्युनिटी फिल करने के लिए मिलेगा, मतलब कि आप किस कास्ट से बिलोंग करते हैं यहाँ पर वो देखने को मिलेगा। चलिए मैं यहाँ पर ओबीसी फिल कर देता हूँ। और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा circle in which tenth class passed, जिस भी मतलब कि बोर्ड से आप यहाँ पर पास किए होंगे वो यहाँ पर आपको सिंपली आपको फिल कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ईयर ऑफ पासिंग, जिस साल आप मतलब कि पास किए होंगे, टेंथ पास आउट हुए होंगे, यहाँ पर वो फिलअप करना है।
वो फिलअप करने के बाद यहाँ पर आपको कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने से पहले हम आपको बतला दें, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डाल करके आपको वैलिडेट मोबाइल नंबर पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर ओटीपी जनरेट होगा। ओटीपी डाल करके आपको सबमिट करना है। उसी तरीके से आपको यहाँ पर ईमेल में भी डालना होगा। तो चलिए सबसे पहले हम मोबाइल और ओटीपी जो है डाल करके हम यहाँ पर सबमिट कर लेते हैं। सबमिट होने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखाई देगा email validated successfully, mobile number validated successfully. यहाँ पर आपको कैप्चा डाल के यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि first stage of registration is completed, please continue filling the details for registration. यहाँ पर जो आपको जो फर्स्ट स्टेज है वो कंप्लीट कर दिया गया है और आपको रजिस्ट्रेशन को फिल करने के लिए आपको फिर से यहाँ पर ओके क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो ये सर्च लेगा, इसके बाद आपको नीचे में जो दिया होगा यहाँ पर आपको यहाँ पर फिर से डिटेल्स जो भी डिटेल है आपको यहाँ पर डालना होगा। तो चलिए एक एक करके हम सारा का सारा डिटेल जो है आपको हम भर देते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले आधार नंबर डालना होगा। इसके बाद आपके पास कोई भी डिजेबिलिटी है, मतलब कि यदि आप क्या बोलें उसको बोलते नहीं है विकलांग है, तो यहाँ पर आपको यस करना होगा। विकलांग यदि आप होंगे यस जैसे ही कीजिएगा तो यहाँ पर आपको उसका टाइप ऑफ डिजेबिलिटी यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा कि आप किस कैटेगरी से जो है आप डिजेबल हैं। तो उस तरीके आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन पढ़ लीजिएगा, वहाँ पर आपको टोटली जो है आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि किस तरीके का जो है विकलांग होगा तो कौन सा कैटेगरी में आप जाइएगा। इस तरीके से आपको करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लैंग्वेज आपको किस तरीके से किस भाषा में आप पढ़े हैं, ये सब जो है आपको यहाँ पर सिलेक्ट करने करना होगा। यहाँ पर हिंदी है तो हिंदी सेलेक्ट कीजिए। कहीं पर आप यदि एम्प्लॉयड हैं अभी तो यस कीजिए, नहीं है तो नो कीजिए। यस होंगे तो आपको एनओसी यहाँ पर मांगेगा, अगर नहीं है तो कुछ नहीं आगे आपको भरना होगा। यहाँ पर फ़ोटो आपको डालना होगा जो कि यहाँ पर दे दिया गया है, 200 से 300 पिक्सल में दिया है और 140 से 60 पिक्सल में आपको दे दिया गया है। यहाँ पर सिग्नेचर को भी अपलोड करना पड़ेगा। फिर से कैप्चर डाल के आपको यहाँ पर प्रीव्यू कीजिएगा। प्रीव्यू जैसे ही कीजिएगा तो आप, आप आपके अगर यदि फॉर्म भरने में यदि कोई भी आपको यहाँ पर त्रुटि हुआ होगा तो आप वहाँ पर सुधार कर सकते हैं। यदि आप यहाँ पर आई हेयर बाय डिक्लेयर कर दीजिएगा तो आप कुछ भी फिर से सुधार नहीं कर पाइएगा, वो गलत का गलत सबमिट हो जाएगा और आपका फॉर्म जो है यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर फॉर्म डिटेल जो है फिलअप कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरीके से जो है लोडिंग होगा और लोडिंग होने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरीके का जो है आ जाएगा। आप इसको चाहें तो प्रिंट कर सकते हैं ताकि आप अगले नेक्स्ट लेवल पर जब जाएंगे तो आपको वहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होगा। चलिए तो इसको हम प्रिंट कर लेते हैं। प्रिंट करके इसको आप सेव कर लीजिएगा। तो ये सेव हो चुका है। आपका स्टेज वन जो रजिस्ट्रेशन था वो कंप्लीट हो चुका है, आपने प्रिंट सेफली रख लिया है। अब आपको करना क्या है, स्टेज टू में फ़ी पेमेंट आपको करना होगा। तो यहाँ पर आपको स्टेज टू में जो है फ़ी पेमेंट आपको ऑनलाइन यहाँ पर सेलेक्ट करना है, पे ऑनलाइन। यहाँ पर आपको ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए यहाँ पर आपको ओके करना होगा। ओके जैसे ही कीजिएगा तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा। वो रजिस्ट्रेशन नंबर जिसे आप प्रिंट किए होंगे तो सबसे पहले ही आपको वो रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया होगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके आपको यहाँ पर पेमेंट कर लेना है। पर जो है आप बारकोड के तहत आप यूपीआई से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद आपको करना क्या है, आपको इसको सेफली इसको प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करके इसको अपने पास रख लेना है ताकि आगे जाकर के इसमें कोई भी अगर रेफरेंस नंबर यदि मांगेगा तो हम यहाँ से आपको आगे पुट कर देंगे। पेमेंट प्रिंट करने के बाद आपका जो है स्टेज टू फ़ी पेमेंट जो आपका सक्सेसफुली जो है डन हो जाता है। इसके बाद आपको करना क्या है, स्टेज थ्री अप्लाई ऑनलाइन में जाने के बाद आपको यहाँ पर करना क्या है, अप्लाई पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने में फिर से एक नया पेज जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल्स यहाँ पर डालना होगा। जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको पहले जो मिला था वही रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ आपको फिल करने के बाद यहाँ पर सर्कल अप्लाइंग फॉर जो भी आप जहाँ से भी हैं अप्लाई कर रहे हैं, हम बिहार में कर रहे हैं तो आपको हम यहाँ पर बिहार हम सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पर आपको जो भी वो था वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। चलिए फिल करने के बाद आपको हम सबमिट करके दिखाते हैं आगे क्या होता है। सबमिट करने के बाद जो भी आप फ़ोन नंबर जो वहाँ पर दिए होंगे उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी को फिर से आपको यहाँ पर डालना होगा ताकि आप आगे जा करके आगे का जो है आप काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर ओटीपी जो भी होगा वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना पड़ेगा। ओटीपी को सेंड करने के बाद यहाँ पर आपको कैप्चा डाल देना है, जो भी यहाँ पर शो हो रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा फिर से यहाँ पर जो है लोडिंग लेगा। यहाँ पे आपका जो है डिटेल जो है उसको वेरीफाई कर लिया गया है और आपको यहाँ पर फिर से जो है जो भी चीज़ आपको यहाँ पर डालना होगा वो आपको डालना होगा फिर से डिटेल्स। यहाँ पर डिटेल्स में हम बतला देते हैं, यहाँ पर आपको डालना होगा अपार्टमेंट नंबर जो भी है, डोर हाउस, इसके बाद स्ट्रीट विलेज जो भी है आपको यहाँ पर पूरा का पूरा डिटेल आपको यहाँ पर डाल देना है। कुछ इस तरीके से पूरा चीज़ फिल करने के बाद आपको फिर से स्क्रॉल डाउन नीचे करना है। नीचे जैसे जाइएगा फिर से circle in which tenth class pass, यहाँ पर फिर से आपको वही चीज़ पूछेगा। तो यहाँ पर आपको बोर्ड देना है। यहाँ पर यहीं पे बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है यहाँ पर मिस्टेक कर जाते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है seven hundred marks, nine hundred marks और फाइव हंड्रेड और एट हंड्रेड मार्क्स। पहले जो था वो 700, 900 और 800 वाले मार्क्स का भी एग्जाम हुआ करता था, लेकिन अब जो है वो 500 हो रहा है। तो आपको यहाँ पर जो भी है यहाँ पर आपको डाल देना है। तो 500 है तो 500 यहाँ पर हम भर लेते हैं। और यहाँ पर select result type, result result type जो है वो भी यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर सेलेक्ट जो रिजल्ट टाइप है यहाँ पर आपका मार्क्स बेसिस पे है तो मार्क बेसिस पे यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। यदि आप C B S E choose करते तो वहाँ पर आपको पॉइंट बेसिस भी हो सकता था। तो यहाँ पर आपको मार्क बेसिस पे यहाँ पर आपको कर लेना है। इसके बाद आपको करना क्या है, जो भी है यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस जिस सब्जेक्ट में आपको जितना जितना मार्क्स मिला होगा आपको यहाँ पर वो फिल करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेलेक्ट सब्जेक्ट, यहाँ पर जो आपको सब्जेक्ट जो है चूज करना होगा, ये इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस, ये तीन चार सब्जेक्ट जो है तो फिक्स होते हैं कि हर एक बोर्ड के द्वारा होता है। और यहाँ पर सेलेक्ट सब्जेक्ट, यहाँ पर जो भी होगा तो आप हिंदी पढ़े होंगे तो यहाँ पर हिंदी आपको सेलेक्ट करना होगा। और नीचे में भी एक सब्जेक्ट दिया गया है, यहाँ पर देखते हैं कौन सा है, तो आपको संस्कृत यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है।
और आपको जिस सब्जेक्ट में जितना जितना मार्क्स आपको इंक्लूड किया गया है वो सारा यहाँ पर दे दी फिलअप कर देना है। यहाँ पर ये भी दे दिया गया है कि यहाँ पर जो है इंग्लिश का जो मार्क्स है वो इसमें मेरिट में जो आपका इंक्लूड नहीं किया जाएगा, लेकिन आपको यहाँ पर भी वो फिल कर लेना है। इस तरीके से मार्क को आपको फिलअप कर देने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने से पहले वहाँ पर जो ऊपर में जो मिस्टेक हो रहा है वो आ रहा है। डिटेल्स को फिलअप करने के बाद आपको करना क्या है, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से लोडिंग होगा, आपका डॉक्यूमेंट्स जो जो भी आप डालें यहाँ पर उसको वेरीफाई किया जाएगा और आपका जो है ये अंतिम चरण है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन डिटेल जो ये टिक कर लगा दिया गया है, यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म में भी टिक लग गया है, चूज प्रीफरेंस। यहाँ पर आपको करना क्या है कि चूज प्रीफरेंस यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा, प्रीफरेंस आपको चूज करना होगा। यहीं पर बहुत सारे स्टूडेंट जो है मिस्टेक कर रहे हैं, तो मिस्टेक ना करें इसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर सेलेक्ट डिवीजन, तो यहाँ पर आप कैसे कहाँ से आपको सेलेक्ट करना है ये मैं पहले आपको बतला देना चाहता हूँ कि जिस क्षेत्र में जहाँ पर जितना भी पोस्ट होगा उस अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो सबसे पहले मैं आपको बतला देता हूँ कि कहाँ से आपको कितना सीट्स दिए गए हैं वो देखने के लिए आपको आना होगा। इस ऑफिस का जो होम पेज था उस होम पेज पे पुनः आपको फिर से आना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन लाइव सर्कल्स में जो आपको यहाँ पर दिखा रहा है स्टेट वाइज, तो आपको बिहार में है तो जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं उस स्टेट को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद फिर से लोडिंग लेगा, फिर से नया पेज आपके सामने में आएगा और आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर सिलेक्ट डिवीजन जो भी डिस्ट्रिक्ट आप देखना चाहते हैं, जैसे कि हम दिखाते हैं आपको यहाँ पर भागलपुर का। भागलपुर सेलेक्ट करने के बाद व्यू पोस्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि किस वर्ग का जो है कितना यहाँ पर सीट दे दिया गया है। यहाँ पर पूरा जो है सीट का जो पोस्ट डिटेल यहाँ पर पूरा आपको देखने को मिलेगा कि कितना डिटेल्स कहाँ पर दिया गया है। तो सबसे ज़्यादा सीट जो है, हम सीट की बात करते हैं, आपको यहाँ पर आपको बहुत ही केयरफुली आपको यहाँ पर देखना है। उसके बाद आगे का जो स्टेप में आपको डालना है, प्रीफरेंस में डालना है। तो करना क्या है आपको यहाँ से, यहाँ से आपको हम बतला दें कि आपको सिवान में जो है सब इस जितना भी डिस्ट्रिक्ट है सभी को आपको केयरफुली चेक कर लेना है। जहाँ पर ज़्यादा सीट्स होंगे वहीं पे आपको वहाँ पर फिलअप कर लेना है। अपना कास्ट भी देख लीजिएगा। आपको समझ में आ गया होगा कि अब किस तरीके से जो यहाँ पर प्रेफरेंस को आपको फिल करना है। तो चलिए हम यहाँ पर मुजफ्फरपुर को चूज कर लेते हैं। चूँकि मेरा जो मुजफ्फरपुर यहाँ से बहुत नज़दीक है तो हम मुजफ्फरपुर यहाँ से फिल कर लेंगे और यहाँ पर जो है प्रेफरेंस जो है उसका लोड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से जो है यहाँ पर ओबीसी का जहाँ जहाँ भी सीट होगा आप वहीं पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो भी आपका नज़दीक में पड़ता होगा तो उस नज़दीक वाले को आप पहले सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर पिन कोड के हिसाब से जो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए हम अगले पेज पर चलते हैं। इस तरीके से जो भी आपका नज़दीक में होगा और आपके कास्ट का जहाँ पर आपको सीट यहाँ पर दिया जा रहा होगा वहीं से आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। अदरवाइज आप जो नज़दीक है जैसे है आपको यहाँ पर सेलेक्ट करके आपको आगे बढ़।
इस तरीके से जो है प्रीफरेंस को फिल करके, प्रीफरेंस को फिल करके आपको करना क्या है, यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करते आपको जाना है और यहाँ पर जो भी है आपका सेलेक्ट सर्किल जो भी था, बिहार बिहार में डाले थे तो बिहार, और यहाँ पर जो भी डाले थे मुजफ्फरपुर तो मुजफ्फरपुर डाल करके आपको यहाँ पर आई, यहाँ पर जो डिक्लेरेशन है इसको आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद आपको करना क्या है, सेवन प्रिंट पे आपको क्लिक कर देना है। और सेवन प्रिंट पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो एप्लीकेशन जो आपका इस तरीके से जो है सबमिटेड सक्सेसफुली आपका आ जाएगा। और आप चाहें तो इसको प्रिंट भी कर सकते हैं, हालांकि जो प्रिंट का जो मेन चीज़ था वो प्रिंट आप पहले ऑलरेडी कर चुके हैं। और अभी देखते हैं कि आगे क्या हो रहा है। कुछ इस तरीके से जो है सर्च लेगा। यहाँ पर इंटरनेट थोड़ा सा स्लो है और ये जो आपका फॉर्म डिटेल है ये यहाँ पर आ जाएगा। इसको आपको करना क्या है, प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करके इसको आपको सेव करके अपने पास इसे रख लेना है सेफली। तो चलिए इस तरीके से मैंने पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बतलाया है कि किस तरीके से आपको जो है जो है फॉर्म को फिलअप करना है, पूरा लाइव प्रोसेस बतलाया है मैंने। यदि मेरे द्वारा दिया गया इन्फॉर्मेशन यदि आपको सही लग रहा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं इसी तरह के अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।